नूर को बेनूर बना देता है वक्त, हर जख्म को नासूर बना देता है वक्त। कौन चाहता है गुनाहों की जिंदगी जिए, हर बेगुनाह को भी गुनाहगार बना देता है वक्त। जी हाँ दोस्तों, मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान। उत्तर प्रदेश का पंचायत चुनाव खत्म और नए नए प्रधान जी बने हैं। बहुत सारे बहुजन समाज के भी प्रधान चुने गए आम जनता के द्वारा। उन प्रधानों ने तरह तरह के वायदे किए थे, कच्ची रोड से हम पक्की रोड बनाएंगे, अस्पताल बनाएंगे, गांव का हाल उन्हें पता है, परंतु उन्हें इन बात का पता नहीं है कि सिस्टम में जो बैठे हुए लोग हैं, जब तक उन्हें फंड मुहैया नहीं करेंगे वो विकास का कार्य कैसे करेंगे। ऐसे गांव-गांव से भी जो रिपोर्ट आ रही है, ब्लैक फंगस पूरे देश से रिपोर्ट आ रही है और कुछ राज्यों ने तो ब्लैक फंगस को महामारी घोषित कर दिया। आपको मैं एक लेटेस्ट रिपोर्ट बता रहा हूं, पूरे देश में एक हज़ार डॉक्टर कोविड से मौत हुई है उनकी। अब रही बात ये कि जो मेदांता हॉस्पिटल के जो अध्यक्ष हैं, जो मालिक हैं, जो भी कह सकते हैं, नरेश त्रेहान, डॉक्टर नरेश त्रेहान, जब उनसे पूछा गया कि ये हजार मौतें क्यों हुई, क्योंकि फ्रंट लाइन वॉरियर हैं, तो उनका कहना यह था कि 97% डॉक्टर डबल डोज नहीं लिए, 3% डॉक्टर ही डबल डोज लिए हैं। और रही बात ये, कई कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि पीपीई किट जो है वो अच्छी क्वालिटी का ना हो, हो सकता है कहीं न कहीं वो एहतियात ना बरतते हों। और रही बात ये कि हमने शुरू में ही कह दिया था कि जो कोविशील्ड की बात कर रहा हूँ कि यह जो है ऐसा नहीं है कि इसको लगवाने के बाद आपको कोरोना नहीं होगा, यानी वैक्सीनेशन जो है यह इम्यून सिस्टम को बढ़ा देता है, आपके मौत के जो रेट हैं उसको कम कर देगा, यानी आप मरेंगे नहीं इसको लगाने के बाद। लेकिन आप यह सोच लेंगे कि आपको कोरोना नहीं होगा तो यह आपकी बेवकूफ़ी हो सकती है, यह आपकी मूर्खता हो सकती है, क्योंकि वैक्सीनेशन के बाद भी हो सकता है अगर आप एहतियात नहीं बरतेंगे तो। कई रिपोर्ट जब हम चेक करते हैं न्यूज़ में और देखते हैं, आश्चर्य होता है। मध्य प्रदेश से एक वीडियो वायरल हो रहा है, खबर है, एक पुलिस वाले ने, एक पुलिस वाले नहीं बल्कि पुलिस टीम थी तीन चार, और बेटी के सामने माँ को मार मार कर अधमरा किया, यानी पिटाई किया और उसको ज़मीन पे गिरा दिया। जानते हैं जहाँ जहाँ चार पांच पुलिस वाले होते हैं वहाँ पर एक लेडीज़ कांस्टेबल होती है, एक महिला कांस्टेबल होती है। वो महिला constable just like I was, यानी बताने के लिए कि हमारे पास महिला कांस्टेबल है। परंतु जब इस तरह की वारदात होती है तो महिला कांस्टेबल केवल पकड़ कर रखती है, पिटाई करते हैं मर्द पुलिस वाले। और इस तरह की घटना सामने आई है और उसको फिर विभिन्न धाराओं में जो है बुक किया गया, उसको कोर्ट भेजा गया। और कसूर यह है कि महिलाएं अगर घूंघट डालकर घर से निकलती है तो ये पुलिस वाले घूंघट उठाकर चेक करते हैं कि ये मास्क लगा रखी है या नहीं। इस तरह की जो है रिपोर्ट आ रही है। अब प्रश्न यह उठता है कि कोई आदमी गमछा लपेटकर चल रहा है, क्या वो प्रोटेक्शन नहीं है? ये मास्क जो है प्रोटेक्शन के लिए है अथवा कोई पार्लियामेंट ने कानून बना दिया है? हर किसी को पता होना चाहिए <coughs> कोरोना से बचने के लिए प्रोटेक्शन जरूरी है और इसके लिए मास्क जरूरी है। अगर मास्क नहीं है तो लोग गमछा भी लपेट लेते हैं, कपड़े भी लपेट लेते हैं ताकि <coughs> प्रोटेक्ट हो सके। परंतु प्रश्न यहाँ यह उठता है कि इसको कानून की आड़ लेकर इसको जुर्माना किया जाता है, जुल्म किया जाता है और इस तरह की घटनाएं सामने आती है। बहुत सारे उत्तर प्रदेश में जो नवनिर्वाचित प्रधान हैं, मैंने उनसे सवाल कर दिया और मैंने ये कहा कि आप नए नए चुनकर आए हैं, आपने अपने गांव के आप आम जनता को, अपने पंचायत की जनता को बहुत तरह के वायदे किए होंगे, तो कैसे पूरा होगा? उन्हें यह भी नहीं पता कि फंड कैसे कैसे आता है। वो कहते हैं कि ब्लॉक से फंड आएगा, हम ये करेंगे वो करेंगे, परंतु मैंने कहा अगर पैसा नहीं आया तो उत्तर प्रदेश सरकार अगर आपको पैसा ही रिलीज नहीं किया क्या करेंगे? कहते हैं स्थानीय विधायक के पास जाएंगे, विधान परिषद के पास जाएंगे, जिला परिषद से मांग करेंगे, अपने स्थानीय सांसद से मांग करेंगे। कुल मिलाकर उनके जो वायदे हैं वो मांग के ऊपर निर्भर कर रहा है, वो कितना मांग करेंगे। और सामने देने वाला भाजपा की सरकार है, केंद्र में भी और उत्तर प्रदेश में भी। आपको लगता है ये मांग पूरा होगा? और 2022 का जब चुनाव आएगा उत्तर प्रदेश में, क्या तब तक हमारे नवनिर्वाचित जो प्रधान हैं पंचायतों के कुछ काम कर पाएंगे? क्या इनको फंड मिल जाएगा? कोरोना काल चल रहा है, सरकार ने हाथ खड़ा किया हुआ है जगह जगह। और कल की घटना देख लीजिए, उत्तराखंड में हरिद्वार में जो है एक विधायक हैं देशराज, उनको गांव वाले ने गांव में घुसने से मना कर दिया। कहा कि विधायक जी आप माननीय हैं, आप इस गांव में मत घुसिए, हमारे घर में लठ रखे हुए हैं, मैं लठ से आपका स्वागत करूंगा। और इस तरह से उनको ग्रामीणों का गुस्से का जो है कोप भाजन होना पड़ा। वो समझाते रहे, कोई समझने के लिए तैयार नहीं हुआ। उत्तराखंड का मैं ये हाल बता रहा हूँ, हो सकता है उत्तर प्रदेश में भी यही हाल हो रहा होगा, क्योंकि विभिन्न राज्यों में, जहां तक मैं बिहार की बता रहा हूं, वहां पे राजद के विधायक कोविड सेंटर बनाए हुए हैं, काम कर रहे हैं। जहां जहां विपक्ष के विधायक को देखता हूं कुछ न कुछ कर रहे हैं, वो सामने नजर आते हैं। और दिल्ली में सत्ता पक्ष के विधायक मैं सीधी सी बात कर रहा हूँ, केजरीवाल साहब के जितने भी विधायक हैं वो काम कर रहे हैं, वो घूम रहे हैं, परंतु भाजपा, जदयू जो सत्ता में बैठे हुए हैं, इनके विधायक सड़क पर नजर नहीं आते हैं। कोई कोविड सेंटर नहीं बनाया हुआ है। जगह जगह से एक ही रिपोर्ट आती है, किसी के पछवाड़े में एम्बुलेंस खड़ी है, किसी के जो है एम्बुलेंस खराब हुई पड़ी है। और तो और नीतीश कुमार की जो रिपोर्ट आई है, को अनुमंडल अस्पताल पंद्रह साल से बन ही नहीं पाया, कोई एक ईंट नहीं लगाई गई, जितना बना हुआ था पंद्रह साल पहले उतना पे ही खड़ा है। इसका मतलब वह जो पंद्रह साल पहले राजद के शासनकाल में बनना शुरू हुआ था और नीतीश कुमार के आते ही वो बनना बंद हो गया। ये सारी रिपोर्ट सामने है जो दिखती है। कहने का तात्पर्य यह कि पूरा का पूरा देश में जो विपक्ष है कुछ न कुछ करके आम जनता के नज़रों में बने रहना चाहता है। चाहे उत्तर प्रदेश में आप चले जाइए, बहुजन समाज पार्टी के विधायक हों, उनके कार्यकर्ता हों, समाजवादी पार्टी के विधायक हों, कार्यकर्ता हों, कुछ न कुछ करते नजर आते हैं, परंतु भाजपा वाले आपको नजर नहीं आएंगे। कांग्रेस वाले तो ट्विटर पे ही चाहते हैं चुनाव जीत लें और इससे इनकी सारी सारी मानसिकता झलकती है। बहुत सारी समस्याएं हैं और आपको हम रिपोर्ट दिखा सकते हैं। आप बने रहिए Bihari Sultan चैनल पर। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।